जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना। Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान की तरफ से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज सावन का पहला सोमवार है और आज सोमवार को बहुत सारे लोगों ने व्रत रखा होगा और आज सुबह से लेकर शाम तक लोग शिवलिंग पे जाते हैं, जल चढ़ाते हैं, ध्यान पूजा पाठ अनुष्ठान करते हैं। शिवलिंग पे पूरे दिन कोई भी आप पूजा कीजिए, वो सब कुछ आज मान्य है क्योंकि आज सोमवार है, आज सावन का दिन है। और ऐसे समय में मैं आपको बताने आई हूँ वो कुछ खास चीज़ें जो शिव को जान से ज़्यादा प्रिय हैं, जिनके साथ शिव हमेशा घूमते हैं। यहाँ तक कि जब वो माता पार्वती के साथ होते हैं तो भी वो उन चीज़ों को नहीं छोड़ते हैं। तो आज मैं आपको ऐसी ही कुछ दुर्लभ चीज़ों के बारे में बता रही हूँ जिनको आज अगर आप भगवान शिव को चढ़ाएंगे तो शिव स्वयं आपकी प्रार्थना सुनेंगे। तो आज क्या से वो शिव को चीज़ें चढ़ानी है वही मैं आपको बताऊंगी। तो सभी बड़ों को प्रणाम, छोटों को प्यार, और जो मेरे हम हैं उनको भी प्यार और आशीर्वाद। भगवान श्री गणपति जब महादेव आपके साथ हमेशा रहे, मेरे साथ, मेरे परिवार के साथ रहे, ऐसी मैं कृपा चाहती हूँ। इस सावन के समय में यदि आपको ज़्यादा से ज़्यादा किसी पवित्र स्थल की, खास तौर पे जैसे कि किसी जो ज्योतिर्लिंग की अगर परिक्रमा करने का मौका मिल जाता है तो ये बहुत ही अच्छी बात है। इसका मतलब प्रभु आप पे कृपा बना रहे हैं। इसके अलावा ख़ास तौर पे आप किसी पवित्र स्थान पे जा सकते हैं। जैसे कल हम लोग चंडी देवी गए थे, हमारे कुछ क्लाइंट्स आए हुए हैं बाहर से, और मेरा जो प्राचीन मंदिर है हमने वहाँ पे भी भगवान काल भैरव माँ काली के दर्शन किए थे। और आज दक्ष प्रजापति मंदिर जाने का प्रोग्राम है, वहाँ दान भंडारा करने का प्रोग्राम है, जैसा भी है, और उन लोगों के साथ एक अनुष्ठान भी कराने का प्रोग्राम है। तो जैसे भी है, तो आज मैं जो आपको बता रही हूँ, आपको ये कहना चाह रही हूँ कि यदि आप भी किसी पवित्र स्थान के आसपास रहते हैं जहाँ का संबंध ज्ञात अज्ञात रूप से शिव से है, तो आप ज़रूर जाइए वहाँ पे, या इन सावन के दिनों में जाइए। कोशिश कीजिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शिव के करीब रह सकें, शिव परिवार के करीब रह सकें। शिव आपके सभी मनोकामनाओं को अवश्य पूरे करेंगे। भोले भंडारी हैं सभी राक्षस, सभी देवता, और यहाँ तक कि रावण तक, जो सबसे ज़्यादा जो अधमी था और भगवान नारायण का दुश्मन था, उन्होंने भी जब अपने पर कष्ट पड़ा तो सिर्फ शिव की ही पूजा की है। और आप ऐसे बहुत सारे राक्षसों के बारे में जानते हैं जिन्होंने सिर्फ शिव को पुकारा है, शिव का ही पूजन किया है।
और बाद में धरती पे भूचाल मचा दिया। <laughs> तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, शिव को चढ़ा देंगे कुछ खास चीज़ें तो शिव आपके हो जाएँगे और आप पे कृपा करेंगे। वो कौन सी चीज़ें हैं जो शिव को बहुत प्रिय है, आज मैं वही बताने जा रही हूँ। नंबर वन पे आपने भगवान शिव को ध्यान से देखिए तो भगवान शिव को जो सबसे पहले सबसे ज़्यादा प्रिय है वो है चंद्रमा। आपने देखा होगा कि भगवान शिव के सबसे ऊपर सर पे चंद्रमा की एक जो है स्थापित है उनकी जटाओं में, और चंद्रमा को उन्होंने दक्ष प्रजापति ने जब चंद्रमा को श्राप दिया था, चंद्रमा की मृत्यु हो गई थी, तो उनको संजीवनी, मृत्यु संजीवनी के मंत्रों के द्वारा उनको जीवित किया गया और उन्होंने भगवान शिव ने संरक्षण दिया अपने पास और उन्हें कहा कि आज से तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, मैं स्वयं तुम्हारी रक्षा करूँगा। और भगवान शिव ने चंद्रमा को अपने माथे पे बैठा लिया जटाओं में। चंद्रमा का संबंध हमारे माता से संबंधों से भी होता है। यदि आपके घर में आपकी माता बहुत ज़्यादा बीमार रहती है या माता के साथ आपका अक्सर झगड़ा हो जाता है, यदि आपको धन की दिक्कत है, यदि आप मानसिक रूप से बहुत स्थिर नहीं हैं, आपको इमोशनल बहुत वीक है, आप रोने लगते हैं बात बात पे, अगर आपको बहुत ज़्यादा बातें फील हो जाती हैं, यदि आपका जो है छोटी छोटी बातों पे आपको दुख होने लगता है, इमोशनल आपका डिसबैलेंस हो रखा है, आपका चंद्रमा वीक है, आपके पास पैसे धन संपत्ति की दिक्कत है, आपको कुंडली में बताया गया कि आपका चंद्रमा बहुत ही ख़राब है, आपको पता है, और आपकी माता का संबंध चंद्रमा से है, तो माता का संबंध अगर आपसे ख़राब रहता है या माता बीमार रहती हैं, तो ये उपाय आपको करना है कि आज आपको एक चांदी का चंद्रमा लेना है जो आसानी से ही मिल जाता है किसी भी सुनार के पास, सौ पचास रुपये का। उसको लेके आज आप जो है सोमवार को भगवान शिव को किसी भी टाइम मंदिर में जाके चढ़ा सकते हैं। और ऐसा आपको इस सोमवार में लगातार कम से कम तीन बार या पाँच बार करेंगे, और विशेष परिस्थिति में अगर पैसे की दिक्कत है तो आपको एक बार तो करना है। इसके अलावा कच्चे चावल जो टूटे ना हो उसको भी चढ़ा देंगे, ये शिव को अत्यंत प्रिय है। जो कच्चे चावल होते हैं इसका संबंध भी चंद्रमा से और शिव से ही है, तो आप इसको चढ़ा सकते हैं। ये भी वही काम करेगा, आपकी धन संपत्ति बढ़ाएगा, माता के साथ आपके संबंध मजबूत करेगा, माता बीमार रहती है तो माता को स्वस्थ कर देगा, भगवान शिव की आप पे कृपा करेगा, माता पार्वती भगवान गणेश की आप पे कृपा करेगा, और साथ में आपका बैंक बैलेंस भी बढ़ाता है। दूसरे नंबर पे जो चीज़ है जो शिव को बहुत ज़्यादा पसंद है वो है उनके गले में पड़ा हुआ सर्प, यानी कि आपने सांप देखा है जो भगवान शिव के गले में पड़े रहते हैं। तो यदि आपको पंडित जी ने बताया कि आपके काल सर्प दोष है और आपको जो है नहीं बच सकते हैं आप इस काल सर्प दोष से, और आप किसी भी तरह के काल सर्प दोष से पीड़ित हैं, या आपको दोष है पितृदोष, पितृदोष या काल सर्प दोष या कुंडली के किसी भी प्रकार के दोषों को निपटने के लिए आपको जो है तांबे का एक नाग नागिन का जोड़ा बाज़ार से लेके आना है, दस पाँच रुपये का मिल जाता है। और इसको जाके आपको भगवान शिव के मंदिर में ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए या शंकर स्तुति, शिव स्तुति पढ़ते हुए आपको भगवान शिव को आज इसे अर्पित कर देंगे। आप जब इसे अर्पित करेंगे भगवान शिव को और भगवान शिव से प्रार्थना करेंगे कि मेरे पर जो भी काल सर्प दोष है वो हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाए। आप पितृ गायत्री मंत्र या सर्प गायत्री मंत्र भी पढ़ सकते हैं, इससे आपको इंस्टेंट लाभ होगा। यदि आप चार या अगर आप पाँच सोमवार इसको चढ़ा देते हैं और आज पूरे दिन में कभी भी चढ़ा दीजिएगा, अगर आपका किसी कारण से पाँच नहीं हो पाते तो कम से कम तीन चढ़ा दीजिए। अगर आप सावन के अलावा इस मंत्र को सुन रहे हैं, इस वीडियो को सुन रहे हैं, तो फिर आपको कोई भी पाँच सोमवार इस उपाय को कर लेना है। इसी तरह से ऐसे अगर आप इसे किसी अन्य दिन में सुन रहे हैं तो भी आप शुक्ल पक्ष से शुरू करते हुए पाँच सोमवार चावल चढ़ा दीजिएगा या चांदी चढ़ा दीजिएगा, जो मैंने आपको बताए हैं भगवान चंद्रमा के प्रतीक, और दूसरा जो मैंने आपको बताया है सर्प, ये आपको शुक्ल पक्ष से स्टार्ट करते हुए पाँच सोमवार तक चढ़ा देना है यदि आप सावन के अलावा अन्य किसी महीने में चढ़ा रहे हैं, ठीक है। अब तीसरे नंबर पे जो आता है सर्प चढ़ाने से आपका काल सर्प दोष भी दूर होगा, आपके पर जो ज्ञात अज्ञात कारण से भय लगा रहता है वो भी ठीक हो जाएगा, दुर्घटनाएँ आपके साथ होना बंद हो जाएंगी, पित्त दोष खत्म हो जाएगा और ये आपको हर तरीके से लाभ देगा। तीसरे नंबर पे जो चीज़ आपको चढ़ानी है वो है गंगा जल। आपने सुना भी है कावड़ भरी जाती है और गंगा जल शिव को चढ़ाया जाता है। तो गंगा जल अगर आपको कहीं मिल जाता है <clears throat> तो शिव को जो तीसरे नंबर पर प्रिय है गंगा जल, आप उन्हें चढ़ाइएगा और आपकी जो भी मनोकामना है उसे आप बोल दीजिएगा। अगर किसी कारण से आपके आसपास में इतना गंगा जल नहीं है तो आप प्लेन वाटर, साफ़ पानी लेके उसमें कुछ बूंदे गंगा जल की मिला के ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए भगवान शिव को चढ़ा दीजिएगा और उनसे अपने घर में सुख शांति के लिए प्रार्थना करिएगा, क्योंकि गंगा जल का जल तत्व है और इसका संबंध जल से होता है और जल जो है हमारा शरीर भी कहते हैं कि नब्बे प्रतिशत जल से ही बना हुआ है। तो जल तत्व आपके शरीर में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। और जल जल की से का संबंध माता लक्ष्मी से भी है, क्योंकि लक्ष्मी की उत्पत्ति जो है जल से यानी क्षीर सागर से ही हुई है। तो अपने घर में पैसा बरकत के लिए आपको भगवान शंकर का जो है शिवलिंग का अभिषेक जो है जल से करना है, यानी गंगा जल से करेंगे। आपकी जो भी मनोकामना है वो बोलेंगे, शिव तांडव स्तोत्र पढ़ सकते हैं, शिव स्तुति कर सकते हैं, शिव कवच पढ़ सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे साथ में वो पढ़ सकते हैं। इसे भी आपको पाँच जो है या तीन है, देखिए कोई भी प्रयोग जो भी मैं आपको बता रही हूँ, तीनों जो अभी बताए हैं, या तो आप एक बार करेंगे या तीन बार करेंगे या पाँच बार करेंगे या सात बार करेंगे, तो उसी हिसाब से आपको सोमवार का चुनाव करना है। एक सोमवार, तीन सोमवार, पाँच सोमवार या सात सोमवार। अगर आप पाँच सोमवार का चुनाव भी कर रहे हैं और बीच में आपको मेंसेस की प्रॉब्लम है या अपनी या कोई और दिक्कत है, आप बाहर चलेगा सिटी से या कोई और कारण है, बीमार हो गया, तो आपका वो स्किप होगा, उसको अगर अगली बार आप काउंट कर लेंगे। तो तीन चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। चौथे नंबर पे भगवान शिव को हलाहर बोलते हैं, क्योंकि भगवान शिव ने जो है विष का पान किया था और इसीलिए विष को विष ही काटता है, इसलिए प्रभु जो है धतूरे का सेवन करते हैं। और काला धतूरा उनको ज़्यादा पसंद है, क्योंकि काला धतूरा सबसे ज़्यादा जहरीला होता है और काला धतूरे का ही प्रसाद उनको चढ़ता है। तो आपको चौथे नंबर पे जो चीज़ बता रही हूँ वो है काला धतूरा। अगर आपको मिल जाए तो ये भगवान शिव को चढ़ा दीजिएगा। अगर आपको काले की जगह हरा धतूरा मिलता है तो वो शिव को चढ़ा दीजिए। ये भी शिव को बहुत प्रिय है और बिना धतूरे के भगवान शिव की कोई भी पूजा पूरी होती ही नहीं है, इसलिए आपको भगवान शिव को ये धतूरा चढ़ा देना है और आज ही चढ़ा दीजिएगा। इसे भी आप अपने हिसाब से एक, तीन, पाँच, सात के हिसाब से चढ़ा सकते हैं। धतूरे का संबंध हलाहर यानी विष से है। आपको प्रार्थना करनी है कि हे प्रभु, जिस तरह से आपने विष को पीकर समुद्र मंथन से सभी जीवों की रक्षा की है, इसी तरीके से मैं आपको धतूरा चढ़ा रहा हूँ या चढ़ा रही हूँ। आप मेरे जीवन के जो भी विष हैं, जो भी परेशानी है, जो भी कठिनाई है, जो भी दुख है, उनको भी पी जाइए और मेरे जीवन की रक्षा कीजिए, मेरे अपनों की रक्षा कीजिए। जो भी आप चाहते हैं अपनी मनोकामना बोलिएगा, इससे आपकी प्रार्थना प्रभु स्वीकार करेंगे। पाँचवें नंबर पे जो मैं आपको चीज़ बता रही हूँ वो बेलपत्र है। शिव को सबसे ज़्यादा प्रिय है। ऐसा कहा जाता है अगर आप बेलपत्र के नीचे बैठ के तपस्या करते हैं, समाधि लेते हैं, नमः शिवाय का एक हज़ार बार जाप करते हैं तो शिव आपके अधीन हो जाते हैं। इसके अलावा बेलपत्र के, बेल के बहुत सारे प्रयोग हैं। घर में बेल लगाना अच्छा होता है, आप अपने घर में भी बेल का पेड़ लगा सकते हैं। आप किसी शिव मंदिर में जो है बेल का एक पेड़ दान कर सकते हैं और उसको कुछ दिन सींचिए, जल दीजिए उसमें, इससे आपकी मनोकामना पूरी होती है। तो अब मैं आपको बेल के पत्ते का, बेल के पेड़ का बता रही हूँ। आप अपने हिसाब से जो भी है आपको एक, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ आठ जो भी आप चाहें बेलपत्र ले लीजिए और ओम नमः शिवाय कहते कहते आपको भगवान शिव को चढ़ाना है। हर सोमवार चढ़ा सकते हैं, आप डेली भी चढ़ा सकते हैं। बेल के पत्र को 108 बार भगवान शिव का नाम लेके चढ़ाने से, 40 दिन चढ़ाने से बड़े से बड़ी समस्या भी हल हो जाती है। शिव आपके साथ हो लेते हैं। नमः शिवाय का जाप कीजिए और प्रभु के अंतर्ध्यान हो जाइए। तो ये पांच चीज़ें मैंने आपको बताई हैं जो खास है, मेन है, जो शिव भगवान को चढ़ती हैं। ऐसे तो चढ़ने को भगवान को बहुत कुछ चढ़ता है। और जब भी आप अपने भगवान शिव के मंदिर जाते हैं, उस मंदिर में ही जाना है जहाँ पे नंदी बैठे हों सामने या आसपास, और उसके बाद आपको भगवान नंदीश्वर देवता को कान में बोल देना है जो भी आपकी मनोकामना है, जो सिर्फ वो सुने, कोई और ना सुने। और नंदी देवता के निमित्त आप किसी भी गाय को या बछड़े को कुछ भी खिला सकते हैं, किसी सांड को खिला सकते हैं। आपको नियमित रूप से हर सोमवार को किसी गाय या किसी बछड़े को या किसी सांड को जो है नंदीश्वर देवता के नाम से अन्न का दान करना चाहिए, भोजन खिलाना चाहिए। इससे प्रभु आपकी प्रार्थना सुनते हैं और आपकी ये छः की छः चीज़ें पूरी हो गई जो मैंने आपको बोला था। भगवान शिव को बहुत प्रिय है। शिव आपकी बात क्यों ना सुनेंगे, ऐसा हो नहीं सकता। आप ये प्रयोग लगातार डेली भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। चालीस दिन का संकल्प लेके आज से करना शुरू कर दो। बीच में आपके पास जो दिन छूटेंगे, आपकी तबीयत जब ख़राब रहती है लेडीज़ की, तो उसको छोड़ के बाकी टाइम कर लो। मंदिर में ही जाना है और शिवालय ही जाना है और ऐसे शिवालय जाना है जहाँ पे नंदी बैठे हों। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।